आज राशन बेचने वाले भैया ने बोला कि चावलों को सिर्फ पुलाव बनाने के लिए या फिर जीरा राइस बनाने के काम नहीं लेना चाहिए। चावलों का आज एक मैं आपको नया बात बताता हूँ। उन्होंने कहा, भाई साहब साथ में ये सूखा नारियल और लेते चले जाना। दोनों नारियल और इन चावलों की आज एक ऐसी रेसिपी मैं आपको बता देता हूँ, एक ऐसी किचन टिप आपको बता देता हूँ जिससे आपका बहुत फ़ायदा होने वाला है। ये बहुत ही सेहत के लिए बढ़िया होने वाली हैं। मैंने राशन बेचने वाले भैया से पूछा, भैया ये जो चावल और जो नारियल आप मुझे दे रहे हैं एक्स्ट्रा में, इनकी कीमत क्या है और इनसे क्या-क्या होने वाला है? तो बोले बस इस सामग्री के मुझे 20-30 रुपए दे दो और जो मैं आपको आज एक रेसिपी बताने वाला हूँ उससे आपको काफ़ी ज़्यादा मदद मिलेगी, क्योंकि आप अक्सर हमसे राशन लेते हो। तो चलो मैं आपको ये बता देता हूँ कि आज आपको ये जो थोड़े से चावल मैंने दिए हैं और जो थोड़ा सा नारियल मैंने दिया है उससे आपको क्या करना है। आपको इनको दोनों को आपस में चावलों को धोने के बाद अच्छे से नारियल को भी वॉश करा है और इनको तल लेना है। उन्होंने कहा तलने के बाद नारियल थोड़ा सा पहले निकाल लेना और चावलों को कुछ समय के बाद निकाल लेना। मैंने पूछा भैया इसका करना क्या होगा, आप इसकी क्या सेहतमंद चीज़ और किचन की टिप बता रहे हैं? तो उन्होंने विस्तार में मुझे बताया जो अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ। लेकिन उससे पहले दोस्तों दुनिया के कौन से कोने से आप ये वीडियो देख रहे हैं ज़रूर कमेंट करके बताएँ ताकि मैं आपको thanks कर सकूँ। नारियल वाले भैया, राशन वाले भैया बोले सुनो, सबसे पहले आपको नारियल को अच्छे से फ्राई कर लेना होगा और उसके बाद नारियल को पहले निकाल लेना होगा। नारियल को जैसे आप निकालें इसका एक्स्ट्रा ऑयल भी निकाल लें, बिल्कुल ऑयल ना आए। और उसके बाद दोस्तों आपको चावल को हल्का सा और सेकना होगा, क्योंकि नारियल जो है वो थोड़ा सा पहले पक जाता है और चावल को थोड़ा समय ज़्यादा लगता है। चावल हमने धो के पहले ही सुखा के रखे थे। अब दोस्तों आपको क्या करना होगा, जैसे आपको लगे ये गोल्डन ब्राउन कलर के होने लग गए हैं, इन्हें भी आप बाहर निकाल लेंगे। ये गोल्डन ब्राउन होने में कुछ समय ज़्यादा लगाते हैं, ज़्यादा का मतलब 2-3 मिनट ज़्यादा लगेगा नारियल से, बहुत ज़्यादा नहीं लगेगा। तो अब ये गोल्डन ब्राउन होने लग रहे हैं मुझे कि हो चुके हैं, तो बस मैं 10-15 सेकंड में अब इनको निकालना शुरू कर रहा हूँ। आप देख लीजिए हमने एक्स्ट्रा ऑयल भी निकाल लिया है और एक एक करके सारे चावल के दाने निकाल लिए होंगे। अब ये जो चावल के दाने हम निकाल के रखेंगे दोस्तों, इनका सारा एक्स्ट्रा ऑयल निकल जाए, नहीं तो आप इन्हें दोबारा भी वॉश कर सकते हैं। अब आपको एक पैन लेना है जिसमें थोड़ा सा देसी घी डालना होगा और देसी घी के साथ दोस्तों आपको कुछ प्रक्रिया और पूरी करनी होगी। प्रक्रिया में सबसे पहले आपको कुछ काजू बादाम और मखाने ऐड कर लेने होंगे। ये काजू बादाम मखाने जो हमने ऐड करे हैं दोस्तों, बस इनको आपको हल्का सा सेकना है, भुनना है देसी घी में, और जैसे ही ये भुन जाए आपको इसे बाहर निकाल लेना होगा एक कटोरी में। भुनने में आपको थोड़ा सा समय लगता है, यानी कि 1 से 2 मिनट, इसीलिए हम इतना आपको दिखाएंगे और उसके बाद इसे सर फटाफट से बाहर निकालेंगे आगे की प्रक्रिया को पूरा करने के लिए। अब दोस्तों ये जो भुने जा चुके हैं काजू बादाम और मखाने, इनको हम बिना समय लगाए बाहर निकालते हैं। पर ध्यान रखिएगा ये कच्चे ना रह गए हों मखाने। मखाने जब तक सिकते नहीं हैं इनका स्वाद पूरी तरीके से हमें मिल नहीं पाता है, तो इनका स्वाद पूरी तरीके से मिलने के लिए ये प्रक्रिया तो मस्ट है।
अब दोस्तों मैं बस बिना देरी करे इन्हें बाहर निकाल रहा हूँ और आप भी इन्हें ऐसे ही बाहर निकाल लीजिए। काजू बादाम मखाने हमने बाहर निकाल लिए होंगे जब, उसके बाद दोस्तों हम क्या करेंगे, आगे की प्रक्रिया में हम थोड़ा सा देसी घी और ले लेंगे, ज़्यादा नहीं लिया है, और थोड़ी सी डालनी है हमें सूजी और बेसन। सूजी और बेसन लगभग आधी आधी कटोरी काफ़ी होगा, इससे ज़्यादा मत रखिएगा। और अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हो ये तो आप ज़्यादा भी कर सकते हैं। अब आपको क्या करना है, सूजी पहले डालनी है और बेसन थोड़ी सी देर के बाद, क्योंकि सूजी को सीखने में समय लगता है, बेसन जल्दी सीख जाता है क्योंकि बेसन बहुत मुहिम होता है। तो पहले सूजी हमने भूनी और उसके बाद थोड़ा सा बेसन डाल के उसे भी साथ में भून रहे हैं। अब दोस्तों जैसे ही दोनों के दोनों अच्छे से भून जाएंगे तो हमें आगे की प्रक्रिया को पूरा करना होगा। आगे की प्रक्रिया के लिए ये सेहतमंद चीज़ बनाने के लिए मैंने उनसे पूछा, भैया आप बताओ, आपने मुझे ये जो सामान दिया है यानी कि चावल और ये नारियल सूखा, ये जो आपने तलवा है, इनका क्या करना है? उन्होंने आगे की प्रक्रिया बताई, वो भी मैं आपको बताता हूँ। लेकिन दोस्तों आप फटाफट से कमेंट कर दो दुनिया के कौन से कोने से वीडियो देख रहे हो, ताकि हम आपको thanks कर सकें। पिछला thanks जाता है दोस्तों करिश्मा जी को झारखंड से। तो दोस्तों अब हमने इसमें दूध डाला है, जो हमने सूजी और आपके सामने बेसन को भुना था ना, कुछ हलवे की तरह इसको बनाया है, लेकिन दूध बहुत कम डाला है। इसे पकाने के लिए छोड़ना है, अच्छे से पकाना है, चलाते जाएं इसके स्पैचुला को और इसे पका लीजिए। अब दोस्तों आपके सामने हमें देखा था आपने, हमने कैसे चीज़ों को तैयार करा था। सबसे पहले आप इसको नॉन स्टिक पैन है तो स्पैचुला ऐसे ले ले कोई सिलिकॉन का अगर हट सके, नहीं तो नॉर्मल भी है तो भी कोई दिक्कत नहीं। अब उन चावलों का क्या करना है, उस नारियल का क्या करना है, ये एक बहुत ही बड़ा सवाल हमारे मन में आ रहा होगा, क्योंकि ये तो हमने सूजी और बेसन का हलवा टाइप बना दिया और इसमें आपको चीनी डाल दी, तो आगे की प्रक्रिया में क्या होगा, तो चलिए वो भी मैं आपको विस्तार में बताऊंगा। हल्का दूध और डाला है, दूध एक ही बार में नहीं डाला था। अब दोस्तों हम आज जो प्रक्रिया पूरी कर रहे हैं, वो राशन वाले भैया बोले कि ये सेहत की बहुत अच्छी औषधि है और हम लोग कभी-कभी रोज़ ये सारी चीज़ें सेहत की भूल जाते हैं और जब भूल जाते हैं तो हम हेल्दी चीज़ें नहीं ले पाते हैं। तो आज आपके लिए मैं एक हेल्दी चीज़ बता रहा था। आपको क्या करना है, ये जो सूजी और बेसन का आपने पूरी सामग्री तैयार करी है, इस सामग्री में आपने चावल जो तले थे उनको आप अच्छे से आ, मिक्सी में घुमा के इसका फाइन छोटा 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 एकदम पाउडर टाइप बना लीजिए इस तरीके का। और जो नारियल है उसके टुकड़े निकाल लीजिए, छोटे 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 चाकू की मदद से निकाल लीजिए। और आप देख सकते हैं हम कैसे इन्हें छोटे छोटा छोटा कर लेंगे। अब आपने कुछ ड्राई फ्रूट्स भी, काजू बादाम मखाने भी फ्राई करके रखे थे, देसी घी में हल्के से सौटे करके रखे थे। तो अब क्या करना है, आपको सारे जो ड्राई फ्रूट्स थे वो एक साथ कर लेने हैं।
अब ये जो हमने तैयार करा था, इसमें हमने जो सूजी और बेसन और चीनी और दूध डाला था ना, इसमें अब हम ड्राई फ्रूट्स ऐड करेंगे। इसमें सबसे पहले हमने डाल दिए हैं कुछ आपके सामने नारियल, और उसके बाद दोस्तों हमने डाल लेने हैं इसमें कुछ कुछ मखाने, काजू, बादाम, जो भी चीज़ें हमारे पास थी वो सारी चीज़ें डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। स्पैचुला की मदद से इसे पूरा का पूरा घुमा लेना है और घुमाने के बाद दोस्तों आप देखेंगे कि इसका एक मिश्रण तैयार हो चुका है, जिसमें चीनी हम ऑलरेडी पहले डाल चुके थे। इसको घुमाइएगा बहुत अच्छे से, नहीं तो बिना घूमे आगे की प्रक्रिया पूरी नहीं कर पाएंगे। आज हम बना रहे हैं ड्राई फ्रूट और काजू बादाम और ये नारियल की गिरी का बहुत ही बढ़िया लड्डू। और ये लड्डू को तैयार करने के लिए दोस्तों हमने ये मिश्रण तैयार करा है। इस मिश्रण को हम अच्छे से मिक्स करेंगे, ठंडे होने का इंतज़ार करेंगे और जब ये मिश्रण ठंडा हो जाएगा ठीक से, उसके बाद दोस्तों हम इस मिश्रण के लड्डू बनाना तैयार करेंगे। बस अब हमने चावल ऐड कर लिए हैं इसमें, जो चावल हमने एक मिक्सी में घुमा के रखे थे। अब ये अच्छे से ठंडा हो जाएगा, तैयार हो जाएगा और फिर हमारा लड्डू जो है वो बहुत ही अच्छा परफेक्ट शेप भी ले लेगा। इसको ज़्यादा ठंडा मत होने दीजिएगा, लड्डू की शेप अच्छी नहीं आएगी, और ज़्यादा गर्म में भी मत करिएगा। तो चलिए दोस्तों, इसको नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे आने देते हैं और उसके बाद इसको आगे सेकना शुरू करेंगे। तब तक दोस्तों आप ये कमेंट करके बता दीजिए कहाँ से देख रहे हैं, आपको ये ड्राई फ्रूट लड्डू कैसा लग रहा है। आप भी खाइए, सेहत की चीज़ है। और आगे मौसम भी ऐसा ही आ रहा है जिसमें लड्डू बहुत ही अच्छे लगते हैं, चाय के साथ खाएं, सुबह उठ के खाएं, जैसे मन करे खाएं। इसको अच्छे से मिला लीजिए, मिला के एक एक कण अच्छे से बहुत टेस्टी लड्डू बन के तैयार होते हैं। और गैस को हमने बंद किया हुआ था, जैसे मैंने आपको बता ही दिया था। अब ये ठंडा कर चुके हैं हम, तो अब देख लीजिए कि इसका लड्डू कितने आसानी से बन जाएगा। आप एक एक करके इनके लड्डू तैयार कर लीजिए और मैं तो भैया पूरी प्लेट लड्डू की तैयार कर लूँगा। और मुझे खाने का कर रहा है मन, तो अब मैं इनको फटाफट से खाने के लिए तैयार करने के बाद मैं चलता हूँ। दोस्तों आपका डिलीशियस फूड को कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसी अच्छी अच्छी रेसिपीज़ मैं फिर से लेके आऊँगा। तब तक के लिए अपना और अपने परिवार का ध्यान रखिए। धन्यवाद।